गाइस अपनी लाइफ को, अपने जीवन को इस प्रीशियस, अपने लाइफ साइकिल को वैल्यू करिए, रिस्पेक्ट करिए। गॉड ने आपको जो लाइफ दी है, जो ज़िंदगी दी है, उसको बहुत वैल्यू करिए, बहुत रिस्पेक्ट करिए, ठीक है ना। किसी ने नहीं देखा है हम कहाँ से आए हैं और किसी ने नहीं देखा है कि इस ज़िंदगी के बाद, इस जन्म के बाद हम कहाँ जाएंगे, ठीक है। तो राइट नाउ आपको जो लाइफ मिली है ना, वो बहुत प्रीशियस है, मानव जन्म, इसको रिस्पेक्ट करिए। और कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो प्लीज़ मत करिए अपने आप के साथ, ठीक है। ज़िंदगी आपको भी, ये मान के चलिए, ज़िंदगी आपको भी एक ही मिली है जीने के लिए ना, इसके बाद क्या है ये आपको भी नहीं पता। तो आज अभी इस वक्त में जीना सीखिए। बार बार अगर कोई आकर आपसे चांस मांग रहा है कि एक चांस और, एक चांस और, इस बार नहीं होगा, और बार बार वो पर्सन ने आपके साथ गलत किया है, never ever give them any chance, कोई चांस मत दीजिए। बिकॉज़ जो एक बार रिश्ते से बाहर जा चुका है इंसान, एक बार जो घर से बाहर पाँव निकाल चुका है इंसान, और एक बार जो दूसरों के साथ खड़ा होकर आप पर उंगली उठा चुका है, बिलीव मी, ऐसा कुछ भी नहीं है कि उसकी ज़िंदगी आपके बिना नहीं चलेगी। मत सोचिए, ये आपको सॉफ्ट बना के, पिघला के आपकी लाइफ में एंट्री लेकर दोबारा से अपने ऊपर, आप अपनी एनर्जी के ऊपर उस पर्सन को सरवाइव करने का मौका दे रहे हैं केवल बस। आप उसके लिए सिर्फ एक टूल हैं, एक ऑप्शन है। आपको साइड बाय साइड रखा जाता है कि जब कभी घूम फिर कर वापस आना हो तो एक ऑप्शन, एक दरवाज़ा हमेशा खुला हो। उसी दरवाजे को बंद करने की ज़रूरत है गाइस। उसी दरवाजे को बंद कर दीजिए और इस सख्ती से बंद कर दीजिए। बिलीव मी, जिस जो इंसान आपसे बाहर निकल चुका है, जो इंसान आपको धोखा दे चुका है, वो कभी अकेला नहीं रहेगा। वो अपने मुंह से जो चाहे बोले, वो कभी अकेला नहीं रहेगा। दीज आर पैरासाइट्स. वो अपना अगला शिकार ढूंढ लेते हैं। मत सोचिए कि वो आज गिड़गिड़ा रहे हैं, बोल रहे हैं तो आपकी, आप नहीं हुए तो उनकी लाइफ का क्या बनेगा, या ये मेरा अपना है, क्या करती, चांस ना देते तो। हम्म? भूल जाइए, आप नहीं होंगे तब भी उनके पास वो अपना जुगाड़ कर लेते हैं, ठीक है। आप उनके लिए सिर्फ और सिर्फ, मेरी लैंग्वेज के लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ, लेकिन आप उनके लिए सिर्फ और सिर्फ एक ऑप्शन है, एक ऑब्जेक्ट है, एक जुगाड़ है। जब कभी कहीं पर सब जगह से ट्राई करके आने का दिल करे तो एक गेट, एक खिड़की हमेशा ओपन है जहाँ से वो पर्सन एंटर हो सकता है।
आप उसके लिए सिर्फ और सिर्फ ऐसे इंसान के लिए आप सिर्फ और सिर्फ एक सप्लाई हैं। तो कभी भी अपनी लाइफ को रिस्पेक्ट करिए, कभी भी चीटर को दोबारा मौका मत दीजिए, ठीक है। हमारे में ना एक कहावत बोली जाती है कि जो भूखा होता है ना, भूखा, उसके सीधे दिन आ जाते हैं, उसके अच्छे दिन आ जाते हैं, ठीक है। समझिए आज कोई गरीब है और भूखा है, उसके सीधे दिन आ जाते हैं, लेकिन एक झूठे के सीधे दिन कभी नहीं आते। तो ये ऐसा बोला जाता है कि भूखे के भूखे के अच्छे दिन आ जाते हैं पर झूठे के कभी नहीं आते हैं। तो इसको मानिए, ये है फैक्ट है। ये ये व्यक्ति आपकी लाइफ में भी आप ड्रामा क्रिएट करके रखता है। और बिलीव मी, नोटिस करिए ये व्यक्ति कब आपकी लाइफ में एंट्री की कोशिश करता है। हमेशा हर बार जब ये री एंट्री लेते हैं इंसान आपकी लाइफ में, कब लेते हैं पता है? जब आप अपनी लाइफ को बैलेंस कर चुके हो, आप एक शांत लाइफ जी रहे हो, अच्छी लाइफ की तरफ बढ़ने लगोगे ना, ये व्यक्ति उसी वक्त आपके सामने आके खड़ा हो जाएगा। मुझसे गलती हो गई, चांस दे दो, कोई बात नहीं, अब नहीं करूँगा, मैं कह रहा हूँ ना, कोई भी नहीं, अब कुछ नहीं होगा ऐसा। ये सब इनके डायलॉग्स होंगे। और एक कभी भी नोटिस करिएगा, किसी भी कोई इंसान ऑथेंटिक है या नहीं, उसका कहाँ से पता चलता है आपको, ठीक है। उसकी जब वो आपको माफ़ी के शब्द बोल रहा है ना, वो ऐसे बोलेगा कि वो आपको आपसे माफ़ी मांग रहा है। वो पता है कैसे मांग मांगेंगे आपसे माफ़ी? ठीक है ना, मान तो रहा हूँ, बोल तो दिया, चलो। <laughs> जब ये लोग सॉरी बोलने आते हैं ना, चलो मैं मान लेता हूँ कि मेरी गलती है, ठीक है, चलो मैं मान लेता हूँ मेरे से गलती हो गई। जब भी इस टाइप के वर्ड्स कोई बोलता है ना, समझ जाइए उसकी माफ़ी ऑथेंटिक नहीं है, दिल से नहीं आ रही है, उसकी माफ़ी उसकी परिस्थितियों की वजह से है, ठीक है। तो कभी भी never ever give chance to these type of people जो आपकी लाइफ में तब एंट्री मारते हैं जब आपकी लाइफ अपने बेस्ट पर होती है या आप अपनी ब्लेसिंग्स की साइड बढ़ रहे होते हैं। फिर नेक्स्ट स्टेप, जब आप इस पर्सन को चांस नहीं देंगे, ये आपको, अगर ये आपका स्पाउस है, ठीक है, ये आपको सोसाइटी फियर दिखाएंगे, ठीक है, ये आपको लोगों का फियर दिखाएंगे कि फिर देख लो तुम हैंडल कर लोगे क्या, लोग ऐसा बोलेंगे तो चलो एक देख लेते हैं साथ रह के, चलो ना फिर से स्टार्ट कर लेते हैं। वरना देखो, मतलब आपको ये दिखाया जाएगा कि ये बेचारे आपके फ़ायदे के लिए वापस आए हैं।
कभी भी ऐसे पर्सन का यकीन नहीं करना। Believe me, once a cheater always a cheater, once a liar always a liar. और ये लोग जो होते हैं जो बार बार आपकी लाइफ से ऑन ऑफ करते हैं, उनकी बात कर रही हूँ। एक बार किसी से भूल हुई और वो आया और सिंसियरली उसने माफ़ी मांगी और आपको दिल से उसकी माफ़ी फील हुई और उस पर्सन ने उसके बाद सबसे ज़्यादा बात है उसने एफर्ट भी लगाए उस रिश्ते में, ठीक है। मैं आपको हमेशा एक बात बोलूँगी, forget, forgive but never forget. देखो ये फैक्ट है, you can forgive but you never forget. गाल पे किसी ने चांटा मारा और उस चांटे को आप फॉरगिव तो कर सकते हैं, है ना। समय के साथ वो घाव भर जाएगा, आप फॉरगिव कर देंगे, अपने आप के लिए फॉरगिव तो कर सकते हैं, लेकिन वो अटल सत्य है कि एक वक्त इस पर्सन ने आपको चीट भी किया है और बीट भी किया है, तो वो सत्य कभी नहीं बदल सकता। वो अटल सत्य तो उसको फॉरगेट कैसे करोगे आप? जो लाइफ में हो चुका है उसको आप फॉरगेट करना इम्पॉसिबल। जो बोलते हैं ना फॉरगिव एंड फॉरगेट, ये, ये मतलब अचीव नहीं किया जा सकता, ठीक है। फॉरगिव बट नेवर फॉरगेट। कोई इंसान उसे वो चला गया आपकी लाइफ से, उसको फॉरगिव तो करना ही है, क्योंकि आपको शांति में रहना है, आपको आगे बढ़ना है, आपको मूव ऑन करना है। अदरवाइज आप फॉरगिव नहीं करेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे, आप मूव ऑन ही नहीं कर पाएंगे। लेकिन forget, how could you forget कि पिछली बार कैसे आपको तोड़ा मरोड़ा निचोड़ा गया था, आप रोए थे, गिड़गिड़ाए थे, कैसे फॉरगेट? किसी की इनह्यूमन नेचर को, किसी की इनसिंसियरिटी को, किसी के दगाबाजी को आप फॉरगेट कैसे कर सकते हैं? फॉरगेट करना इज नेवर पॉसिबल। फॉरगिव, भूलो मत कि इस इंसान ने क्या किया था। और कभी भी याद रखना, जिसकी नेचर हो गई है जो बार बार धोखा करता है इंसान, हाउ इज़ इट पॉसिबल कि सालों से जो आपको चीट करता आया है, ऑन एंड ऑफ आपकी लाइफ में करता आया है, कैसे पॉसिबल है कि वो कुछ महीनों में बदल जाएगा या कुछ दिनों में बदल जाएगा? दिनों तो छोड़ दो, ये थोड़ा लंबे के लिए जाते हैं, अच्छा खासा बाहर हवाखोरी करके फिर ही आते हैं, तो महीने तो बोल ही सकते हैं हम। कुछ कुछ महीनों बाद ये कैसे, मतलब ऐसा कैसे हो सकता है कि अचानक से इंसान सुधर जाता है? इनको सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेशन आता है, मैनिपुलेट कर लेते हैं आपकी एनर्जी को। जब तक आपके अंदर कुछ है, जब तक आपके पास कोई बात है, जब तक आपकी वो जो आपने लाइफ बैलेंस की थी, सुधारी थी चीज़ें, अच्छे से उनको सक कर लिया जाए और फिर उसके बाद में वापस से आपको डिवैल्यू कर दिया जाए, ठीक है ना। तो किसी के साये में रहकर खुद को अनवर्दी फील करने से अच्छा है अच्छा, एक बात और होती है इसमें, जब हस्बैंड वाइफ का रिश्ता होता है, स्पाउस का रिश्ता होता है, तो ये इन लोगों में बहुत गुरूर होता है कि मेरे बिना कैसे जियोगी, ठीक है। लोग तुम्हें जीने नहीं देंगे, दुनिया तुम्हें जीने नहीं देगी। बिलीव मी, दुनिया जीने देती है। दुनिया बहुत अच्छी है, बहुत सुंदर है दुनिया, जीने देते हैं लोग आपको। आपकी मर्जी के बिना लोग आपको कहीं पर फोर्स नहीं कर सकते रखने के लिए। अगर कभी आपको ऐसा लग रहा है कि लोगों ने बोला था, इसने उसने बोला था, तो मैं वापस ऐसे चली गई या उसकी वजह से चली गई या इसकी वजह से चली गई, बिलीव मी, वहाँ कहीं ना कहीं आपके अंदर वो हल्का सा कीड़ा था। अगर आप अपने बारे में श्योर है ना कि आप अब इस लाइफ को जी लेंगे और अच्छे से जी लेंगे, इसीलिए हमेशा बोलती हूँ गर्ल्स, अपने आप को इंडिपेंडेंट बनाइए। बहुत बड़ी चीज़ सोचते हैं आप लोग कि मेरे लायक चांस नहीं मिल रहा है, जैसा मैं, मेरी क्रिएटिविटी है वैसा मुझे अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है। छोटे छोटे स्तर पे ही सही, लेकिन स्टार्ट कर दीजिए, स्टार्ट कर दीजिए। सब छोटे लेवल से स्टार्ट होते हैं, स्टार्टिंग कहीं ना कहीं से तो करनी पड़ेगी ना। आज जो आपको डॉक्टर दिख रहा है या जो इंजीनियर दिख रहा है, जो बहुत सक्सेसफुल इंसान दिख रहा है, वो भी कहीं ना कहीं तो फर्स्ट स्टैंडर्ड से ही स्टार्ट किया था ना। सीधा कूद के वो डिग्री पे तो नहीं चला गया था अपनी। तो छोटे छोटे स्टार्ट करिए, बट मैं आपको बोलूँगी किसी भी लेवल पर अर्निंग स्टार्ट करिए ही करिए। अर्निंग स्टार्ट करिए सो that आप कभी दबाव में ना आए, आपको कभी कोई फ्यूचर का भय ना दिखा सके। और रही बात ज़माना क्या बोलेगा और ज़माना क्या कहेगा और दुनिया क्या बोलेगी, आप जिस टाइप के होंगे, आपकी एनर्जी जैसी होगी, आपका एटीट्यूड जैसा होगा अपनी लाइफ को लेकर, अगर आप अपनी लाइफ को रिस्पेक्ट करेंगे, ठीक है ना, तो दुनिया में अच्छे लोग भी हैं जो आपसे आकर जुड़ेंगे। जुड़े या मत जुड़े वो भी इंतज़ार मत करिए, आप बस अपनी लाइफ को जिएं, इसको रिस्पेक्ट करें, इसको जिएं, और कहीं पर भी आप ये साइन नहीं करके आए। दो लोग का कर्मा हो सकता है जो कुछ वक्त के लिए था या शायद लंबे वक्त के लिए था और चुक्त हो गया। उसके बाद अगर सामने वाली पार्टी उस कर्मा को चलाना चाहती है तो ये आपका नहीं बनता। किसी भी लूप में कभी मत जाइए। जो लूप आप तोड़ चुके हैं एक बार, निकल चुके, अगर आप मूव ऑन कर चुके, इसीलिए बोल रही हूँ ना कि अर्निंग स्टार्ट करिए। अर्निंग से आपका, आपको फ्यूचर का भय नहीं रहता। आज की बात खास तौर से मैरिड वीमेन के लिए ज़्यादा सूट करेगी। आप किसी भी टॉक्सिक नार्सिसिस्ट के रिश्ते से तभी निकल सकते हैं, उसके अंडर से तभी निकल सकते हैं जब आप, आपके नीचे, पाँव के नीचे ज़मीन हो, आप फाइनेंशियली स्टैंड हो सकें।
बहुत सारे ऐसे हैं जो तड़प रहे निकलने के लिए, बट वो इसके बाद क्या करूँगी के डर से चलते चले जाते हैं। ये अपने साथ मत होने दीजिए, अपनी लाइफ को वैल्यू करिए। ये जीवन आपको भी एक ही बार मिला है। और believe me believe me universe ने किसी भी एक सोल को दूसरी सोल की गुलामी करने के लिए नहीं भेजा है। हम सोल टू सोल कनेक्टेड हैं इस धरती पर, मानिए इस बात को, समझिए इस बात को। गलत व्यक्ति भी अगर आपके साथ बंध गया तो वो आपके कर्मा थे। शांति से उनको चुकाइए और उसके बाद निकल जाइए। किसी के लाइफ लॉन्ग ड्रामा में पड़े रहना आपका काम नहीं है। बुढ़ापा क्या होगा, आगे चल के क्या होगा, ओल्ड एज में क्या होगा, ये सब सारे डर आपको दिखाए जाएँगे। बच्चों का क्या होगा, सब अच्छा होगा और होता चला जाता है। It depends on you, you only. जिसने आपको आपकी अच्छी खासी स्टेज पर, आपकी अच्छी खासी जो आपकी मतलब अच्छी खासी जवानी में आपको जिसने बार बार धोखे दिए, बार बार चीट किया, जब आप सुंदर भी थे, जब आपका अपीयरेंस भी था, क्या आपको लगता है कि वो इंसान आपका ओल्ड एज में साथ देगा? बहुत भय दिखाए जाते हैं बच्चों का, बच्चों की शादी का, ओल्ड एज का, ठीक है, आगे फ्यूचर का, लोग क्या कहेंगे का। और समझिए इस बात को कि जीवन में चलती है आगे गाड़ी, हमेशा आगे चलती है। आप मूव ऑन करिए। जो कुछ आप चूज़ करते हैं ना, आप देखोगे यूनिवर्स उसी साइड वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं आपके लिए। अगर आप ऐसे रिश्ते में बार बार जाना चूज़ कर रहे हो, अगर आप बोलते हो ना कि यूनिवर्स हमसे इतना प्यार करते हैं तो फिर बार बार मेरे साथ ही ऐसा क्यों करवाते हैं, होते हैं। यूनिवर्स क्या करवा रहे हैं? यूनिवर्स तो सिर्फ आपकी फ्री विल देख रहे हैं। आप जाना चूज़ कर रहे हो तो यूनिवर्स आपको जाने देंगे। मे बी आपके लेसन्स अभी भी बाकी हैं, इतना कुछ झेलने के बाद, भोगने के बाद भी आप नहीं समझे हो, तो ये आपका लाइफ लेसन है। यूनिवर्स पे मत डालिए। मैंने ये भी नोट किया है कि जब हम मजबूत बनना चाहते हैं, जब हम निकलना चाहते हैं, जब हम हम अपने आप को चूज़ करते हैं, तो यूनिवर्स उस जगह भी हमारा साथ देते हैं। The whole universe works for you. बहुत बहुत बड़ी दुनिया है, ठीक है ना। दुनिया इस एक पर्सन पर आकर ख़त्म नहीं हो जाती।
और अब तो बाय द मतलब क्या बोलें कि अब तो विमेन एम्पावरमेंट इतना आ गया है, या आप देखिए ऑप्शंस इतने हैं, आप घर से काम कर सकते हैं, आप ऑनलाइन काम कर सकते हैं, आप कैसे भी अपने आप को किसी भी जिस क्रिएटिव साइड में आप जाना चाहें आप जा सकते हैं। पहले तो चलो फिर भी मान लिया कि ये चीज़ें इम्पॉसिबल हो जाती थी क्योंकि ऑप्शंस कम थे। राइट नाउ तो बहुत ऑप्शंस है आपको मूव ऑन करने के लिए। खुद को इंगेज करिए, इंगेज करना, खुद को बिज़ी रखना सीखिए। अगर आपको वही पर्सन याद आता है, ट्रॉमा बॉन्ड्स में है, आप खुद को बिज़ी रखना स्टार्ट करिए। जैसे ही आपको वो चीज़ें याद आएँ, जैसे ही आपको पास्ट पेनफुल मेमोरीज आए, उसी टाइम बैठिए, पाँच मिनट बैठिए, उन मेमोरीज़ को, उन फीलिंग्स को अवॉइड मत करिए, उनको बैठकर गौर से ऑब्जर्व करिए और उनको उसी टाइम हील करिए, रिलीज़ करिए। यूनिवर्स से डायरेक्ट कनेक्शन ऐसा रखिए कि एक लाइन बोलने के साथ आपका मैनिफेस्टेशन हो। बोलिए, अपने आप को बार बार बोलते रहिए, मैं आई चूज़ फ्रीडम, मैं फ्री हूँ, मैं फ्री सोल हूँ, ठीक है। ये I am love, I am confidence, I am ये, I am वो, I am abundance बोलने से पहले खुद को बोलिए I am free. इस एक लाइन में बहुत जादू है। I am a free soul. जब आप फ्री बोलेंगे ना अपने आप को, तो आप फाइनेंशियली भी फ्री होंगे, है ना। फाइनेंशियल फ्रीडम भी आपके पास आएगी, मेंटल फ्रीडम भी आएगी, इमोशनल फ्रीडम भी आएगी, और फिजिकल फ्रीडम तो खैर आजकल पुलिस है, कोर्ट है, दुनिया है, बहुत मिल जाती है आपको आराम से। थोड़ा आवाज़ कड़क करके बोलना सीखिए कि नहीं चलेगा मतलब नहीं चलेगा, नहीं चाहिए मतलब नहीं चाहिए। ओके दोस्तों, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for listening, thank you and bye bye.